नमस्कार दोस्तों स्वागतिया एक बार फिर से आपका हमारी यूट्यूब चैनल हिंदी साहित्य वारता में और आज हम हम हिमाच्छ परदिश में बीएड एंटरेंस की जो परिक्षा हुई है उसको डिसकस कर रहे हैं और इससे पहले हमने पहले के जो 45 कोशन से उनको डिसक करने वाले हैं तो पहले वाले पार्ट में हमने एक प्रशन छोड़ा था कि कितने जो राज्य थे जिसमें वो राशन कार्ड वाला था तो उसमें सही अंसर उसका सत्रा हो जाएगा तो आप उसको ठीक कर लिजेगा चलिए यहां से आगे वाला जो पोर्षन है इसको देखत कह सकते हैं कि कहां पर कौन सी चीज़ें जो हमसे गलत हुई हैं तो सीधे यहां पर स्टार्ट करते हैं बिना देर किये 51 जो कॉश्चन है वहां से देखिए इसमें क्या पूचा गया है 51 और 22 में identify the errors आपने simply इसमें देखने थे तो 51 का जो साही आंसर होगा देखिए each and every one was present at the wedding तो इसका जो साही आंसर होना चाहिए तो भी कल्प नंबर A होना चाहिए तो इसमें अगला प्रशन है 53 फिल in the blank with correct prepositions तो इसका साही आंसर होगा देखिए 53 का यह कह रहा है तो 53 का जो साही आंसर होगा देखिए यह होगा विकल्प नंबर C in a year find out the proper synonym of underlined word suddenly Rani heard the sound of water trickling तो इसका जो साही आंसर होना चाहिए देखिए 54 का वह होगा विकल्प नंबर A साही आंसर होगा विकल्प नंबर A अगर आपको लग रहा है दोस्तों कि कुछ एक गलत है या कुछ जानकारी जो है साही तरीके से नहीं बताए जारी है आपको मतलब साही आंसर नहीं लग रहा है मालूम या फिर गलत बता रहे हम तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर कह सकते हैं क्योंकि हमारे नीजी प्रियास है मैं एक बार फिर से आपको बता दूँ 55 जो कॉशन है देखिए कॉशन नमर 55 फिल इन द ब्लैंक विद कोरेक्ट कोरेक्ट आर्टिकल तो इसका जो साही आंसर होगा देखिए इज एबसर्ड एबसर्ड स्टोरी विसंगत जिसको कहते ह है इज एबसर्ड स्टोरी तो यहां पर देखिए क्या हो जाएगा 55 का जो साही आंसर होगा विकल्प नमबर A साही आंसर होना चाहे इसका N It is an absurd स्टोरी, select the proper suffix of hard, तो hard का जो suffix होगा देखिए, साई आंसर होगा इसका विकल्प नॉमबर b, harden, n, select the correct tense of given sentence, I shall visit the book fair tomorrow, 57 का जो साई आंसर होगा देखिए, विकल्प नॉमबर c, simple future, next जै 58, select the proper adjective of diplomacy, तो इसका जो साई आंसर होना चाहिए देखिए, diplomacy, 58 का विकल्प नॉमबर b, diplomatic, चलिए, अगला प्रशन है देखिए, select the correct plural form of woman, तो woman का जो होता देखिए, women, यहाँ पर 59 का जो साई आंसर होगा, यह होगा विकल्प नॉमबर c, next question है देखिए, find out correct antonyms of underlined word, there were copious rains, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, 60 का जो साई आंसर होगा, विकल्प नॉमबर a, S, E, A, N, T, Y, यह वाला इसका साई आंसर हो जाएगा, next है देखिए, 61, fill in the blank with correct word, India is planning many atomic plants to generate power, 60, जो 1 है देखिए, इसका जो साई आंसर होगा, विकल्प नॉमबर b, to build, next question है देखिए, direction दी गई उपर, question नॉमबर 62 और 63 में, यह कहरें, changing nouns into verbs, तो यहाँ पर thrill, तो इसका साई आंसर होगा, विकल्प नॉमबर c, three link, चलिए, अगला परशन देख लेते हैं, 63rd, knowledge, तो knowledge में क्या हो जाएगा, आपका देखिए, 63rd का, यह हो जाएगा, आपका विकल्प नॉमबर d, knowingly, ठीक है, 64rd से लेकरके, 68rd तक, यह आपको यहाँ पर paragraph दिया गया था, इसमें से आपने देखने हैं, paragraph आप खुद पर लीजेगा, थोड़ा सा मैं आपको हलक हलका इसका बता दूँ, थोड़ा बहुत, जो हमारी चानकारी के अनुसार सही, उत्तर हैं इसके, 64rd का देखि ब्लिए पास्ट पास्ट इस फेस, next है, the author was thrown across the room, because 66th का होना चाहिए, बिकल्प नमबर B, चलिए, next question हम देख लेते हैं, 67th, which of the following did the author do first, तो सही answer इसका, क्या होना चाहिए था, बिकल्प नमबर B, climbing into bed, next है देखिए, 68th, the praise not having a lot for, means, इसका मतलब क्या हो जाएगा, आपका बिकल्प नमबर C हो जाएगा, not being prepared for something, तो बिकल्प नमबर C इसका सही answer होना चाहिए, next है, 18th और 17th जो प्रशन है, identify the correct sentences, if you work hard, you will succeed in life, तो इसका जो सही answer होगा, देखिए, बिकल्प नमबर C, complex sentence, तो इसका जो सही answer होगा, देखिए, 70th जो question का बिकल्प नमबर A, सही answer होगा, इसका exclamatory, हिंदी में जिसको कहते हैं, विसमयादी बोधक, next है देखिए, 81 और भत्रों यहाँ पर कह रहे हैं कि निर्देश दिये गया है, कि इसमें आपने रिक्तस्तानों की पूर्ती करनी है ठीक है, तो यह Q, P, O, N, M, L, K, J, I, इसका अगला जो करम था, वो आपने रखना था, तो बिकल्प नमबर A, इसका सही answer हो जाना था, next से देखिए, DEF, DEF, DEF2, नीचे लिखा हुआ है, तो इसी करम में यह कह रहे हैं कि आगे क्या आएगा, तो 72 जो question ने देखिए, इसका बिकल्प नमबर D सही answer होना चाहिए, बिकल्प नमबर D, यहां पर 70 जो 3rd है, question number देखिए, यहां पर है कि आपका एक तरफ sound है, दूसरी तरफ लिखा है कि आपका क्या क्या कोला हल है, ठीक है, ध्वनी और ध्वनी का समन्द कोला हल है, और दूसरे आपका देखिए, जैसे इसका सही answer होना चाहिए था, गंद या बदबु, ठीक है, बिकल्प नमबर C, नेक्स से दिखिए, 74th जो question है, यह question, I think, मैं समझता हूँ कि थोड़ा सा यह गलत है, यहां पर इसका सही answer 5 होना चाहिए था, जो यहां पर बिकल्प में नहीं दिया गया है, ठीक है, तो बाकि Maniac, जो लिकाया हागे देखिए, यह कितना होगा, यह कहा गया था, तो देखिए, इसका होगा 41, तो सब चीजों को आपने मिला आना था इनको, तो फिर आपके सामने इसका उत्तर आ जाना था, कि A पहले नमबर पर है, N वैसे आपके दस्वें बारों जो भी आता है, इसको गलत है, गलत शवद शब्द आपने बताना है, 76th question का, ठीक है, तो यह भी आप मुझे बता सकते हैं, comment section में जाकर, और 77th जो question है, यहाँ पर इस question का उत्तर भी, दोस्तों, मुझे exact नहीं मालूम है, तो इसलिए मैं यह चीज भी आपको नहीं बता रहा हूँ, चलिए अगल आप तिहां से देख लेना, है ना, तो यह कह रहे हैं कि, WZ से किस प्रकास से संबंदित है, यहाँ पर जो 78th है, इसका साई answer, C होना चाहिए, बहन, 79th जो question है, चूज देखिए, choose the number which is different from others, तो यहाँ पर simple सा अगर देखा जाए, तो others से different 242 है, क्योंकि यह आपकी समसंख् अगर आपको लगता है कि किसी अलग तरीके से इस प्रशन को पूछा गया है, तो आप वो चीज़ भी हमें बता सकते हैं, चलिए अकला प्रशन देख लेते हैं, यहाँ पर fill in the blanks, एक बार फिर से बोला गया है, 80, जो question है, question number 80 है, यहाँ पर इसका साई answer होना चाहिए था, तो मैं सींधा आपको इसका answer बता देता हूँ, 81 जो question है, इसका answer होगा, दक्षिन, पश्चिम, नेक्स देखिए, 82, दो बजगर 40 मिनट पर घड़ी की सुईया, किस कोण पर जुकी होती है, तो 82 जो question का होगा, निकलप number B, 160, चलिए, नेक्स देखिए, तरासवा question, यहाँ पर, एक कतार में अमरिता आगे से दस होएं, जबकि मुकल पीछे से 25 हैं, और ममता इन दोनों के ठीक बीच में है, यदि कतार में 50 बजगती हों, तो ममता अपने क्रम से किस स्थान पर आती है, सामने से किस स्थान पर आती है, तो 83 का जो साई अंसर हो जाएगा, देखिए, विकल्प नमबर C, 18 नमबर पर, चलिए, अगला प्रशन देख लेते हैं, यदि किसी महीने का 30 दिन मंगलवार है, तो निमिल कि में से कौन सा उस महीने के 27 दिन से पहले चौथा दिन होगा, 84 का होगा विकल्प नमबर A, मंगलवार, चलिए, नेक्स प्रशन देख लेते है निमन में से कौन सा शब्द, अन्य शब्दों से संबंधित नहीं है, यहाँ पर टायर है, टायरिंग विहील है, इंजन है, और कार है, तो कार है, के कार के बाकी क्या है, सारे अंग है, तो विकल्प नमबर D, इसका साई अंसर होना चाहिए था, 86 ते दिखिए, यदि, अंक मोहन से कम हैं, लेकिन सोनम से अधिक हैं, यदि कर्मा के अंक भी राम से अधिक हैं, सबसे कम अंक किसके हैं, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा देखिए, आपका जो प्रशन नमबर 87th है ना, 87th का जो सही आंसर होगा देखिए, वो हो जाएगा आपका विकल्प D, 3, 5, 1, 4, 2, यह इसका सही अंसर हो जाएगा, next से देखिए, 89 यदि X, sorry, Y और X से 20 प्रतिशाद अधिक है, तो X, Y से कितना कम है, ठीक है, तो जो आपका, यह वाला प्रशन है देखिए, 89 इसका जो सही अंसर होगा, भी कल्प नंबर C, 23, चलिए, next है, यहाँ पर अगला प् इसका साइकल में, पेटरोल से भरा टेंक, 10 दिनों तक चलता है, यह अधिक उप्योग करना शुरू कर देता है, तो पेटरोल से भरा टेंक, कितने दिनों तक चलेगा, तो 90 जो कोशन है, इसका विकल्प नंबर D होगा, 8 दिन तक वो चलेगा, यह क्यानुवा प्रशन है, राष्टिय ज्ञान आयोग के अध्यक्ष कौन है तो यह होगा आपका विकल्प नंबर C सैम पित्रोदा जो कोशन है जमलिक्त में से किस आयोग ने नैतिक मुलियों के एक भाग के रूप में मौन ध्यान का सुझाव दिया था तो सही कारण नहीं है 93 जो कोशन है यहां पर इसका देखे क्या अंसर हो जाएगा विकल्प नंबर A मनुष्य की सामाजिक प्रकृति 94 कोशन देख लेते हैं भारा सरकार द्वारा अपना आए गई 1948 की राष्ट निती शिक्षक शिक्षक के निमे लिखित पहलों पर जोर दिया तो यहां पर सही आंसर क्या हो जाएगा इसका देखे 94 जो फोर्थ कोशन है इसका जो सही आंसर होना चाहिए आपका विकल्प नंबर ए इसका साही अंसर होना चाहिए शिक्षकों के लिए प्रियाप्त परिलब्धियां और श्यक्षनिक स्वातंतरता 95th कोशना देखिए SUPW की अवधारना द्वारा स्पष्ट की गई है ठीक है तो 95th का जो सही अंसर होगा देखिए यह होगा आपका विकल्प नंबर सी इश्वर भाई पटेल समिक्षा स्मिती चलिए नेक्स प्रशन देख लेते हैं SSA का उदिश्य क्या है तो सही अंसर होगा 97th का देखिए विकल्प नंबर B प्रारंब्यक शिक्षा का सारवभोमिक करण 98th है माध्यमिक स्थरपर शिक्षा के लिए पुनश्चरय पाठक्रम निमंद्वारा संचालित किये जाते हैं तो 98 का जो सही अंसर होगा यहोगा विकल्प नंबर A सही अंसर इसका क्या हो जाएगा राज्य शिक्षा संस्थान NUEPA is considered with तो इसका सही अंसर होगा देखिए विकल्प नंबर D एजुकेशन एजुकेशनल प्लानिंग और आखरी इस वाले पार्ट का जो आखरी प्रशन है यहाँ पर देखिए सवाँ जो प्रशन है भारत में विशेश शिक्षा कारेक्रम में शिक्षक शिक्षा की मानेता के लिए किसने समझाता ग्यापन पर हस्ताक्षर किये हैं तो इसका जो साही अंसर हो जाएगा यह होगा आपका विकल्प नंबर C RCI और NCTE तो साही अंसर C होगा इसका तो यह थे दोस्तों अभी के जो 50 प्रशन है अगर इन 50 प्रशनों में कुछ गलतिया हो गई हो या कुछ कमी रह गई हो तो आप कमेंट सक्षन में जाकर वो चीज़ भी कह सकते हैं जल्दी अगला पार्ट लेकर हम आपके बीच में हाजिर होंगे तब तक के लिए मुझे दीजी जाजत जैहिन जैभारत